एमसीएन लाया है आपके लिए सीसीटीवी सर्विस। एचडी क्वालिटी में अपने घर एवं कार्यालय में सीसीटीवी कैमरा लगवाने के लिए आज ही संपर्क करें। एमसीएन चैनल आजाद चौक मुंगेर।
अपर मुख्य सचिव खनन एवं भूतत्व सह पंचायती राज विभाग मिहिर कुमार सिंह ने शनिवार को प्रमंडलीय सभागार में मुंगेर प्रमंडल के सभी जिलाधिकारी, अपर समाहर्ता, जिला पंचायती राज पदाधिकारी, जिला खनिज विकास पदाधिकारी के साथ खनन, पंचायती राज एवं राजस्व से संबंधित समीक्षात्मक बैठक की। इस अवसर पर प्रमंडलीय आयुक्त मुंगेर संजय कुमार सिंह, पुलिस उप महानिरीक्षक संजय कुमार, निदेशक खनन एवं भूतत्व विभाग, आयुक्त के विशेष कार्य पदाधिकारी, उप मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सह प्रभारी आयुक्त के सचिव, उप निदेशक पंचायती राज विभाग, उप विकास आयुक्त मुंगेर एवं अन्य पदाधिकारीगण भी उपस्थित थे। अपर मुख्य सचिव ने सर्वप्रथम सभी जिला खनिज पदाधिकारियों से खनन से संबंधित विभिन्न बिंदुओं पर बिंदुवार समीक्षा एवं चर्चा की। उन्होंने कहा कि अवैध खनन एवं परिवहन के विरुद्ध सरकार गंभीर है, इसके रोकथाम के लिए इस दिशा में कई स्तर पर कार्रवाई की जा रही है। उन्होंने कहा कि शीघ्र ही इलेक्ट्रॉनिक निगरानी एवं नए सॉफ्टवेयर और एआई के मदद से निगरानी व्यवस्था तैयार की जा रही है। इसके लिए गैंट्रीज पर एआई से युक्त सीसीटीवी कैमरा लगाए जाएंगे। जिला स्तर पर खनन के संदर्भ में नियंत्रण कक्ष स्थापित किया जाएगा, जहां एलईडी टीवी पर सीसीटीवी कैमरों की मदद से लाइव लोकेशन एवं स्थिति का अनुश्रवण किया जाएगा। उन्होंने सभी जिलाधिकारी को कहा कि तकनीकी का प्रयोग कर वाहनों का लोकेशन ट्रेस करें और कंट्रोल रूम के माध्यम से उनकी निगरानी करते हुए उस पर कार्रवाई करें। उन्होंने सभी जिलाधिकारी से कहा कि वर्तमान में नियंत्रण कक्ष में ही खनन से संबंधित नियंत्रण कक्ष स्थापित करें। सीसीटीवी कैमरों के संस्थापन के लिए अपने अपने जिलों में संवेदनशील स्थलों को चिन्हित कर सूची उपलब्ध कराएं। उन्होंने कहा कि सुरक्षित स्थान के दृष्टिगत थानों, नया टोल प्लाजा एवं अन्य सुरक्षित स्थानों पर गैंट्रीज एवं चेकपोस्ट की व्यवस्था सुनिश्चित कराए। गैंट्री स्थापन का स्थल काफी महत्वपूर्ण है। उक्त पोस्टों पर केबिन का भी निर्माण किया जाएगा, जहां भविष्य में भी इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस की व्यवस्था रहेगी। मुंगेर प्रमंडल अंतर्गत बालू घाटों की नीलामी की स्थिति की समीक्षा की गई। कुछ जिलों में बंदोबस्ती होने और कुछ जिलों में नहीं होने पर असंतोष व्यक्त करते हुए निर्देश दिया गया कि पर्यावरणीय क्लियरेंस के साथ प्रक्रियाओं को पूरा करें। उन्होंने कहा कि जिन जिलों में अभी तक नीलामी नहीं हो पाई है उसे शीघ्र सुनिश्चित कराए। बालू घाटों की नीलामी नहीं होने से अवैध खनन को बढ़ावा मिलता है। बंदोबस्ती के बाद प्रक्रियाओं के लिए समय निर्धारित किया गया है। टाइमलाइन के उल्लंघन होने पर कार्रवाई करें। बालू परिवहन के हर वाहन में लगे जीपीएस से आप लाइव ट्रैकिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अपर मुख्य सचिव ने बालू घाटों के नियमित निरीक्षण पर काफी जोर दिया। उन्होंने कहा कि अवैध बालू परिवहन के विरुद्ध शमन शुल्क में अभी तक जो व्यवस्था है और जिस रूप में उससे ली जा रही है वो सही नहीं है।
शमन शुल्क एवं कंपाउंडिंग लगाने के लिए समाहर्ता ही प्राधिकृत है एवं उनका अनुमोदन जरूरी है। बिना समाहर्ता के अनुमोदन के जिला खनिज विकास पदाधिकारी अपने स्तर से कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। इस संबंध में सभी जिला खनिज पदाधिकारी को निर्देश दिया गया कि प्राथमिकी दर्ज करने में विलंब न करें। उन्हें अपने स्तर से वाहनों को मुक्त करने की शक्ति प्राप्त नहीं है। आसूचना के संबंध में अपर मुख्य सचिव ने काफी बल देते हुए कहा कि अवैध खनन एवं परिवहन के विरुद्ध आसूचना प्राप्त करने हेतु इसका प्रचार प्रसार कराए। इसके लिए जारी नंबर पर कोई भी व्यक्ति सूचना दे सकता है। इसके लिए उन्होंने कहा कि अवैध बालू परिवहन के संबंध में प्रति ट्रैक्टर पाँच हजार एवं प्रति ट्रक दस हजार की पुरस्कार राशि दी जाएगी। जिलाधिकारी इस संबंध में सूचना देने वाली व्यक्ति की पहचान गुप्त रखेंगे एवं उन्हें पुरस्कार हेतु सूची गुप्त रूप से राज्य को उपलब्ध कराएंगे। उन्होंने कहा कि बिना मिली भगत से बालू का अवैध खनन एवं परिवहन नहीं हो सकता है। इस व्यवस्था को तोड़ना अति आवश्यक है। अवैध बालू के परिवहन एवं ओवरलोडिंग से सरकार को रॉयल्टी एवं जीएसटी का नुकसान होता है। अपर मुख्य सचिव ने कहा कि अवैध बालू को हटाए और विधिवत रूप में नियमित बालू की आपूर्ति सुनिश्चित कराए, जिससे बालू के दाम एवं बाजार नियंत्रित रहेंगे और लोगों को सुविधा प्राप्त होगी। पंचायती राज विभाग की समीक्षा में अपर मुख्य सचिव ने पंचायत सरकार भवनों की निर्माण की समीक्षा की और सभी जिलाधिकारियों से कहा कि इसके निर्माण में भूमि के चयन, सीमांकन आदि जो भी समस्या आ रही है उसका निराकरण कराकर निर्माण कार्य शीघ्र पूरा कराए। जिला परिषद द्वारा वित्त आयोग की प्राप्त राशि समुचित रूप में व्यय नहीं होने की स्थिति में सभी जिलाधिकारी को निर्देश दिया गया कि वे जिला परिषद का मासिक रूप से समीक्षा करें एवं राशि का व्यय सुनिश्चित कराए। उन्होंने कहा कि जिला परिषद को प्राप्त राशि का व्यय आवश्यक है। अपर मुख्य सचिव ने जिला परिषद, पंचायत समिति एवं पंचायतों के वार्षिक रूप से निर्धारित संख्या में निरीक्षण करने हेतु जिलाधिकारी को निर्देश दिया गया। वहीं उप विकास आयुक्त, जिला पंचायती राज पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी, प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी को भी पंचायत समिति एवं पंचायतों, ग्राम सभा के निरीक्षण का भी निर्देश दिया गया। प्रमंडलीय आयुक्त को भी पंचायती राज से संबंधित समीक्षा करने के निर्देश दिए गए। उन्होंने कहा कि योजनाओं के क्रियान्वयन के क्रम में वृक्षों को नष्ट करते हैं, उनके स्थान पर नए वृक्ष का अधिष्ठापन भी जरूरी है। सभी पदाधिकारियों को पंचायत स्तर पर बरगद, नीम, पीपल, आम आदि वृक्षारोपण करने को कहा गया। आमजन के परिवहन सुविधा में बस की महत्वपूर्ण भूमिका है, किंतु बस पड़ाव का व्यवस्थित रूप से निर्माण नहीं हो सका है। सभी प्रखंडों एवं जिला स्तर पर जहां पर बसों का ठहराव होता है, जिला परिषद की भूमि अथवा निजी भूमि को इस काम के लिए उपयोग करें। बस स्टैंड के निर्माण से यात्रियों को पेयजल, शौचालय, बैठने की व्यवस्था एवं अन्य सुविधाएं प्राप्त होती है। उन्होंने कहा कि जिलाधिकारी इस संबंध में समीक्षा कर ले और जहां आवश्यक है वहां पर बस पड़ाव निर्माण कर बेहतर सुविधा उपलब्ध कराए। उन्होंने इस संबंध में आगे कहा कि आधुनिक प्रकार के सभी सुविधाओं से युक्त बेहतर बस पड़ाव का डिजाइन करें। प्रमंडलीय आयुक्त को उन्होंने इसकी समीक्षा करने को कहा। उन्होंने कहा कि हर प्रखंड में बस स्टैंड की व्यवस्था सुनिश्चित करें।